आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर की सब्ज़ी, आलू मटर की सब्ज़ी। ये आप डिनर में, लंच में कभी भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होती है। मटर को अच्छे से छिल के, इसको धो के, फिर मैंने आलू प्याज कट किया, लहसुन अदरक थोड़ा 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 सा लहसुन, थोड़ा सा अदरक और प्याज को अच्छे से चॉप करके। मैं मसाले बहुत ही कम यूज़ करती हूँ, गरम मसाले वगैरह ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। तो बहुत ही सिंपल सा वैसे खाना बनाती हूँ, सादा खाना। आप देख सकते हैं। चिली पाउडर यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मैं बाद में ग्रीन चिली ऐड करती हूँ। आप लोग अपने अकॉर्डिंग चिली यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने धनिया, हल्दी और नमक लिया है, लौंग, काली मिर्च और इलायची। फिर मैंने प्याज कट करके प्याज को अच्छे से भुना। जब प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए उसके बाद आप टमाटर कट करके डालना और उसका अच्छा सा पेस्ट बना के जिंजर गार्लिक को भी अच्छे से वो करके डाला है कूट के। उसके बाद आलू मिलाया है और फिर मटर डाल दीजिएगा। थोड़ा तीन चार मिनट ऐसे घुमा के पक के पकने दीजिए तीन चार मिनट। उसके बाद अपने अकॉर्डिंग जितना भी आपको पानी डालना हो पानी डाल दीजिएगा, जितना आपको ग्रेवी चाहिए, जितना थिक ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग पानी डाल के। मैंने थोड़ा सा इसमें हींग भी डाला है, एक चुटकी हींग।
और पानी डाल के आप देख दीजिए जितना आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग लीजिएगा। और फिर दो या दो से तीन सीटी मार के आपका आलू मटर की सब्ज़ी तैयार। और इधर मैंने कर दिया है रोटी की तैयारी। अब मैं रोटी बना रही हूँ। ये देखिए मेरी आलू मटर की सब्ज़ी तैयार हो गई। ये मैंने मिर्ची नहीं डाला था तो कलर इतना अच्छा वैसा नहीं आया, बट बहुत टेस्टी है। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। कसूरी मेथी थोड़ा सा मैंने मिला दिया है और धनिया कट करके भी मिला के बहुत टेस्टी होगा। और मैं इसमें अलग से ग्रीन चिली कट करके डालूँगी। आप लोग चाहो तो अपने अकॉर्डिंग मिर्ची पहले ही डाल सकते हैं।